हाय गाइस, आज के इस video में हम बात करेंगे कॉम्बो selling business के बारे में। यहाँ पे आप मोबाइल फ़ोन का folder या फिर कॉम्बो आप कह लो, उसे अगर wholesale में सेल करते हो, wholesale का एक Shop अगर डालते हो तो वहाँ पे आपको कितना रुपए का प्रॉफिट मिलेगा, वहाँ पे किस तरीके से आपको इन्वेस्टमेंट करना रहेगा, ये जो कॉम्बो selling business है, ये जो कॉम्बो selling मार्केट है, ये किस तरीके से काम करता है और आप किस तरीके से इसमें प्रॉफिट कमा सकते हो और कितना प्रॉफिट आप कमा सकते हो, सब कुछ मैं इस video में बताऊँगा। तो आप अगर एक अच्छा Business ढूंढ रहे हो तो मेक श्योर इस video को एंड तक देखते रहना और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe करके ही जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस, आपको अगर mobile phone display combo का जो क्वालिटी है उसके बारे में कोई भी आइडिया नहीं है, इस Business के बारे में कोई भी आइडिया नहीं है, तो मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि मार्केट में टोटल चार कैटेगरी में जो कॉम्बो display है वो आते हैं। सबसे पहला जो कैटेगरी आता है वो है ओरिजिनल display. उसके अलावा जो तीन कैटेगरी बच जाते हैं वो जो है फर्स्ट कॉपी, सेकंड कॉपी और थर्ड कॉपी के नाम पे जो है मार्केट में आते हैं। यहाँ पे ज़्यादातर जो wholesale वाले होते हैं वो कॉपी display में डील करते हैं, ओरिजिनल display में डील नहीं करते हैं। यहाँ पे आप अगर ओरिजिनल कोई कॉम्बो को और फर्स्ट कॉपी कोई कॉम्बो को अगर साइड बाय साइड रखोगे तो आप जो है बिल्कुल भी फाइंड नहीं कर सकते। ज़्यादा से ज़्यादा जो है उन्नीस बीस का आपको फ़र्क नज़र आएगा, जो कि एक नॉर्मल यूजर जो है फाइंड नहीं कर पाएगा कि ये जो है ओरिजिनल है या फिर डुप्लीकेट ये है। तो इसीलिए ज़्यादातर जो wholesale वाले हैं वो फर्स्ट कॉपी display को ओरिजिनल के नाम से जो है बेच देते हैं और ज़्यादातर जो प्रॉफिट है वो कमा ले जाते हैं। अभी हम बात करते हैं कि ये जो first copy, second copy, third copy जो display आता है उसको आप अगर wholesale में खरीदते हो और रिटेल में बेचते हो तो वहाँ पे आपको कितना रुपए का प्रॉफिट मिलेगा। तो यहाँ पे आप इन तीनों कैटेगरी में से कोई भी कैटेगरी में आप अगर display को सेल करते हो ना तो आपको जो है फोर्टी परसेंट से लेके सिक्सटी परसेंट का कमीशन जो है ऑफिशियली मिलता है, ठीक है। यहाँ पे बट यहाँ पे थोड़ा सा एक रिस्क होता है ये सारे कॉपी display में कि यहाँ पे आप जब wholesale में खरीदने जाते हो ना कॉम्बो को, तो वहाँ पे जो है आपको एक पीस दो पीस ऐसे में डील नहीं किया जाता। वहाँ पे मिनिमम आपको दस पीस जो है डील करना होगा। जैसे कि यहाँ पे आप wholesale में कोई दुकान आपने खोला, ठीक है, आप जब मार्केट में फैक्ट्री में बड़े wholesale में जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको जो है मिनिमम कोई एक मॉडल का दस पीस कॉम्बो जो है लेना पड़ेगा, तभी जाके आपको जो है इतना प्रॉफिट मिलेगा। आप अगर एक पीस जाके बोलोगे कि, कि मुझे इतना में चाहिए तो वहाँ पे आपको नहीं मिलता है, ठीक है। बट यहाँ पे एक रिस्क भी होता है कि यहाँ पे आप जब बीस कॉम्बो, तीस कॉम्बो, फिफ्टी पीस कॉम्बो आप जब लेते हो ना तो उसको चेक करके नहीं दिया जाता, ठीक है। आपको एक सेटिस्फैक्शन दे दिया जाएगा कि इस कॉम्बो में प्रॉब्लम नहीं है या फिर इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा, बट वहाँ पे जो है प्रॉपर तरीके से चेक करके नहीं दिया जाता कि ये जो कॉम्बो है ये सही है या फिर नहीं है। हाँ, एक दो पीस का आपको चेक करके दिखा दिया जाएगा कि इसमें क्वालिटी जो है कितना आएगा, कितना क्वालिटी जो है कित-, किस तरीके से जो touch रेस्पॉन्स है वो आता है। बाकी सारे के सारे कॉम्बो को जो है आपको चेक करके नहीं दिया जाता है और उसमें से कोई भी अगर डिफेक्टिव निकलता है, कोई भी कॉम्बो में कोई भी प्रॉब्लम आता है तो वो आपके ऊपर है, आपका ही उसमें लॉस होता है। बट यहाँ पे आप अगर देखोगे ना तो 40% से लेके 60% का जो कमीशन है वो तो मिल रहा है। तो एक दो पीस अगर कॉम्बो ख़राब भी निकल जाए तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होता है। बट यहाँ पे अगर हम बात करें जो ओरिजिनल कॉम्बो होता है, जो ओरिजिनल display होता है, उसको सेल करते हो तो वहाँ पे कितना रुपए का प्रॉफिट जो है मिलता है। तो ओरिजिनल जो display होता है जो कि मार्केट में बेचा जाता है ऑफिशियल तरीके से और अनऑफिशियल तरीके से, तो उसको जो है बहुत सारे ब्रांड हैं जो कि ऑफिशियल तरीके से बनाते हैं। जैसे कि यहाँ पे सैमसंग का display हो गया, तो सैमसंग का display जो है ओरिजिनल में सर्विस सेंटर में भी आपको मिलेगा और बाहर में भी आपको मिलेगा, जो कि सैमसंग खुद प्रोवाइड करता है, खुद से जो display है उसको सेल करता है। तो ये जो ओरिजिनल display होता है उसमें ज़्यादा प्रॉफिट जो है नहीं मिल पाता है। यहाँ पे 15% से लेके 25% का यानी 15% से लेके 25% का कमीशन जो है देखने को मिलेगा। यहाँ पे ओरिजिनल जो display होता है वो थोड़ा सा कॉस्टली होता है, उसको उसमें आप अगर कोई wholesale में उसमें डील करते हो तो वहाँ पे आपको गारंटी देखने को मिलेगा, ठीक है। आप अगर कोई ओरिजिनल display को wholesale में खरीदते हो और उस display को जब आप अपने फ़ोन में लगाते हो और लगाने के बाद में आपके फ़ोन में अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाता है या फिर टॉर्च सही से काम नहीं करता है या फिर दो चार दिन यूज़ करने के बाद में फ़ोन में कोई भी display में कोई भी अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है ना, तो वहाँ पे उसमें जो है रिटर्न पॉलिसी पॉलिसी भी यहाँ पे होता है। तो ओरिजिनल display का जो कॉस्ट है वो थोड़ा सा हाई रहता है और वहाँ पे रिटर्न पॉलिसी भी होता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो यहाँ पे प्रॉफिट कम है, रिस्क कम है। जहाँ पे प्रॉफिट ज़्यादा है, रिस्क ज़्यादा है। तो इसी तरीके से ये जो कॉम्बो selling business है ये चलता है। यहाँ पे गारंटी वारंटी का कोई सवाल नहीं होता उठता है कॉपी के सेक्शन में, बट यहाँ पे ओरिजिनल के पार्ट्स के ऊपर आप अगर देखोगे तो वहाँ पे आपको जो है कंपनी की तरफ से, ब्रांड के तरफ से जो सर्विस है, जो गारंटी है उसमें प्रोवाइड किया जाता है। और वहाँ पे अगर टॉर्च वगैरह का कोई भी इशू होता है तो वहाँ पे इजीली आपको जो कॉम्बो है उसका गारंटी के तहत आपको जो है रिपेयर करके या फिर जो नया कॉम्बो है उसको दे दिया जाता है। तो गाइस उम्मीद है आपको पता चल चुका होगा कि कॉम्बो selling business में कितना रुपए का प्रॉफिट है और किस तरीके से आप इसे कर सकते हो। अभी हम बात करते हैं कि जो बजट है, जो बजट है, कितना बजट में आप अगर एक कॉम्बो Repairing wholesale business को शुरू कर सकते हो। तो यहाँ पे मिनिमम आप जो है 4 लाख अगर इन्वेस्ट करते हो एक Shop में, जहाँ पे कि आप हर तरीके का कॉम्बो को रखते हो, हर ब्रांड का हर तरीके का कॉम्बो को रखते हो, तो आप डेफिनेटली बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे प्रॉफिट जो है कमा सकते हो। बाकी आपके एरिया के ऊपर डिपेंड है कि आप जो है कितना कॉम्बो को रखोगे, कैसे मैनेज करोगे। बाकी मैं एक मिनिमम अपने हिसाब से बोल रहा हूँ कि आप अगर अपने Shop के जो पार्ट्स है, जो सेक्शन है, जो कॉम्बो है, उसमें अगर आप अगर 4 लाख रुपए भी इन्वेस्ट करते हो तो डेफिनेटली आप वो जो है बहुत ही अच्छी तरीके से प्रॉफिट कमा सकते हो। तो गाइस उम्मीद है आपको ये जो video है ये पसंद आया होगा। फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में या फिर Instagram पे ऊपर मुझे पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना है guys, thanks for watching, thank you.